Hello friends, good morning, Radhe Radhe. और बताइए दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो दोस्तों, आज है सोमवार और मॉर्निंग का टाइम है, अभी साढ़े सात बज रहा है और मैं यहाँ पे चूल्हे पे आग जलाने की कोशिश कर रही हूँ। तो वैसे तो मैं सोच रही थी कि आज मैं गैस पे ही खाना बनाऊँगी, तो क्योंकि चूल्हा दो तीन दिन लग जाएगा अच्छे से सूखने में, लेकिन मेरे हस्बैंड बोले कि इसमें आग लगाओ तो जो है चूल्हा जल्दी सूख जाएगा और इसलिए <laughs> हस्बैंड यहाँ पे आग आ, मतलब लगा के फिर हाथ ताप रहे थे। तो मैंने कही जब आग लगा ही दिया है तो चलो आज से ही जो है चूल्हे पे खाना बनाना स्टार्ट कर ही देते हैं। तो मैं यहाँ पे आग और अच्छे से जलाने की कोशिश कर रही थी और जो है देखो इस हंडी में आ, मिट्टी का लेप लगा दिया है ताकि जो अगर इसमें जो है अगर काला हो जाए हंडी तब भी मैं अच्छे से साफ़ कर लूँ। और देखिए जब चूल्हा अच्छे से सूखा नहीं है इसलिए इतना ज़्यादा धुआँ धुआँ हो रही थी। तो अच्छे से एक बार चूल्हा अगर सूख जाएगी ना उसके बाद इतना ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होगी आग जलाने में, तब तो ऐसे ही आग जल जाएगी बहुत ही जल्दी। और बाबू आज स्कूल भी नहीं गया है क्योंकि हमारे यहाँ बहुत ही ज़्यादा ठंड पड़ गई है दोस्तों, बाहर बहुत ही ज़्यादा कोहरा है, ऐसा लग रहा है बर्फ़ गिर रहा है, तो इसीलिए बाबू स्कूल नहीं गए। वैसे तो अगर ऐसा ठंड दो तीन दिन तक ऐसा अगर आ, मतलब जो है ओस गिरेगी ना तो वैसे भी स्कूल का छुट्टी बोल देंगे कि स्कूल छुट्टी हो जाएगी, तो इसलिए बाबू स्कूल नहीं गए। और थोड़ा थोड़ा ऐसे सर्दी जुकाम सा लग रहा था इसीलिए और ज़्यादा मैंने स्कूल नहीं भेजा है। तो बाबू भी मेरे साथ यहाँ पे है, तो ऐसा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने बहुत टाइम कोशिश करने के बाद मैंने आग जला ही लिया। एक बात बताओ दोस्तों, मैंने कभी भी चूल्हे पे आग नहीं जलाई है। घर पे भी जब चूल्हे पे खाना बनाती थी पहले मम्मी आग जला देती थी, उसके बाद मैं बैठ के खाना बना लेती थी। ज़्यादातर मेरी नंदी बनाती थी और मैं बहुत ही ज़्यादा कम बनाती उस टाइम पे। अब जो है मैंने खुद के आ, मतलब खुद मैं आग जला रही हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी। तो उम्मीद करती हूँ धीरे धीरे ये भी ठीक हो जाएगा। आप अगर कभी भी चूल्हे पे खाना बनाए हो या फिर बनाती हो तो प्लीज़ मुझे बना बताना कैसे चूल्हे पे आग जलाना चाहिए। तो जो भी हो, बहुत कोशिश करने के बाद आग जली गया है और मैंने जो है हंडी पे पानी रख दिया है गर्म होने के लिए। और दोस्तों मैंने ये वीडियो ना बहुत ही ज़्यादा फास्ट कर दिया था, फिर भी देखो मैं कितना कोशिश कर रही हूँ आग जलाने के लिए, लेकिन अच्छा भी लग रहा है। मैं हाथ से चूल्हा बनाई, उसमें मैं खाना बनाऊँगी, इसे अच्छा भी लग रहा है। मुझसे ज़्यादा बाबू एक्साइटेड है। देखिए वो देखिए मेरे, मैं जैसे कर रही थी आग जलाने के, वो भी वैसा ही कर रहा था और कह रहा था मम्मी तुम इसमें खाना बनाओगी, खाना बनाओगी। <laughs> तो उसे भी अच्छा लग रहा था। मैंने कि तुम बैठ जाओ यहाँ पे, तुम्हारा जो है शरीर गर्म हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे जो है एक चटाई भी बिछा दिया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे अच्छे से आग जल गया है बहुत टाइम कोशिश करने के बाद। और चलिए अब जो है खाना बनाने की प्रिपरेशन कर लेते हैं। और मेरे हस्बैंड भी नहा के आ गए थे और हम चाय के लिए मैंने गैस पे ही चाय बिठा दिया, क्योंकि यहाँ पे जब मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया है तो मैं यहाँ पे चाय नहीं बना सकती, तो मैंने गैस पे चाय के लिए पानी चढ़ा दिया है। और बाबू देखो यहाँ पे <laughs> देखभाल कर रहा है। और खाना बनाने के लिए सारा सामान तो चाहिए, तो मैंने एक एक करके सारा सामान ला रही थी ताकि मैं एक बार अगर बैठ जाऊँ खाना बनाने के लिए तो उठ के दोबारा भागना ना पड़े। और जो है बाबू को लेटरिन लग गया था तो मैंने लेटरिन में बिठा के आई हूँ। और मेरे हस्बैंड थोड़ी देर बैठ गए थे चूल्हे के पास, देख रहे थे। और मेरा <laughs> जब तक मतलब हस्बैंड चाय पी रहे थे और चाय पी के दुकान भी चले गए, तब तक मेरा चावल बनके तैयार हो चुका था। तो चावल बनने के बाद मैंने यहाँ पे कढ़ाई में रिफाइंड डाल रही थी, क्योंकि मुझे आज बनाना है पीठा। जब मैं नए चूल्हे में पहली बार खाना बना रही हूँ तो कुछ मीठा तो बनता है, <clears throat> कुछ मीठा तो बनाना चाहिए दोस्तों, तो इसलिए मैं आज बनाऊंगी पीठा। तो हमारे कलकत्ता में ये बहुत ही ज़्यादा फेमस है पौष मास, मतलब पौष मास में ये पीठा बनाया जाता है। बस एक पीठा नहीं, बहुत तरह तरह की, की पीठा बनाया जाता है, जो मेरे ब्लॉग में आप लोगों को इस महीने में देखने को मिलेगा। और ठंड में ये पीठा ना बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, मतलब बारह तेरह आइटम का जो पीठा बनती है। मेरे सास तो और भी ज़्यादा आइटम बनाती हैं, तो कभी घर जाऊंगी तो आप लोग के साथ भी मैं शेयर करूंगी। तो मैं जैसे मैं तो बना ही नहीं पाती हूँ, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ बनाने की, तो मैं ऐसे ही बना लेती हूँ। तो आपको जो है मैं धीरे धीरे सारे पीठों की जो है रेसिपी मैं शेयर करती रहूँगी मेरे ब्लॉग में। तो आज मैं पहली बार पीठा बना रही हूँ। इसके लिए मैंने चावल का आटा, मैदा, सूजी और दूध और चीनी मिक्स कर लिया अच्छे से और एक बैटर बना लिया है। और उसमें मुझे लगा बैटर ज़्यादा गाढ़ा है तो मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया था। और मेरे हस्बैंड बहुत टाइम बैठे रहे कि पीठा बन जाए तो चाय के साथ पीठा खा के जाएंगे। तो मैंने कही क्योंकि पीठा बनने में देर लगेगी, तुम चले जाओ, पहले चाय पी के चले जाओ। तो मेरे हस्बैंड चाय पी के चले गए। जब पीठा बन के तैयार हो जाएगी तो हस्बैंड को बुला लेंगे फ़ोन करके। तो यहाँ पे मेरा बैटर में जो थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया था तो वो पानी में अच्छे से मिक्स कर रही, तो नहीं तो एक जगह पे ज़्यादा पतला और एक जगह पे ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो मैंने अच्छे से मिक्स करके <laughs> ले रही थी। और देखिए चूल्हे पे कितना अच्छे से आग जल रहा है और मैं यहाँ पे एक एक करके पीठा जो है तेल में फ्राई कर लूँगी। और इस पीठे को हमारे यहाँ पे कहते हैं मालपुआ। मालपुआ जो होता है तेल में फ्राई करने के बाद चीनी के जो शीरा है मतलब चीनी पानी के अंदर खौला के उस पर जो मीठा पानी में डाला जाता है, उसे कहती है मालपुआ। तो ये मालपुआ है, सूखा मालपुआ मतलब ये चीनी के शीरे में नहीं डाला जाएगा, ये ऐसे ही खाया जाएगा, बहुत ही अच्छा लगता है, टेस्टी भी होता है। जो लोग चीनी की शीरे में डालते हैं वो ऐसे डालते हैं, मैं नहीं डालती हूँ, मुझे ऐसा ही अच्छा लगता है फ्राई। तो यहाँ पे मैं एक एक करके सारा जो मालपुआ है वो ऐसे मैं फ्राई कर लूँगी। मैं धीरे धीरे और भी पीठा बनाती जाऊँगी, मतलब आज नहीं बनाऊँगी, एक एक दिन एक एक तरह की पीठा बनाऊँगी। मैं अगर एक साथ <laughs> बहुत सारे आइटम बनाने जाऊँगी ना तो मैं नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि बाबू भी छोटा है और अकेला नहीं हो पाता है। मैं जैसे मेरे घर में सास है, नंद है, कभी कभार मैं अगर ठंडे मौसम में घर जाती थी तो तीनों मिल के एक साथ बनाती थी, तो वो हो जाता है कि एक <laughs> एक एक मतलब एक आइटम कर दे, वो दूसरा और एक आइटम बना दे, हाथ को हाथ हो जाता है सारा काम। लेकिन मैं अकेली नहीं कर पाऊँगी, इसमें जो है दो तीन लोग चाहिए होता है कि मैं एक काम कर रही तो दूसरा और कुछ कर दे, तो ऐसे हो जाता है दोस्तों। तो मैं क्या करूँगी, रोज़ मतलब दो तीन दिन बाद अगर जैसे मेरा मन होगा तो मैं वैसे एक एक आइटम बनाती जाऊँगी और <laughs> उम्मीद करती हूँ आप लोग के साथ भी मैं शेयर करूँगी। तो यहाँ पे देखिए मैं तेल में अच्छे से जो है पीठा फ्राई कर रही हूँ और ये पीठा ना गैस में बहुत टाइम लग जाता है, लेकिन चूल्हे में चूल्हे में जो है बहुत ही ज़्यादा फटाफट बनकर तैयार हो जाता है। तो मैंने सारा का सारा जो है मैदा सूजी का जो बैटर है सब कुछ मैंने जो है उसका पीठा बना लिया था। और यहाँ पे तेल बहुत ही ज़्यादा रह गया था कढ़ाई में, तो मैं थोड़ा सा तेल कप में रख रही थी क्योंकि ये तेल मुझे और एक सब्ज़ी में मैं यूज़ कर लूँगी। और तेल में मैंने लहसुन कूट के डाल दिया है। जब बुआ के गांव गई थी ना तो बुआ के खेत से बथुआ के साग लेके आई थी मैं, तो वही साग मैं आज बनाऊँगी। तो इसके लिए कढ़ाई तेल गर्म होने के बाद लहसुन डाल दिया था, लहसुन लाल लाल करके मैंने फ्राई कर लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे बथुआ का साथ साग जो है वो डाल दे रही हूँ। और मैंने <laughs> चूल्हे पे जो साग बनाई बथुआ के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुई थी दोस्तों, क्योंकि चूल्हे का जो है आ, खाना वो उसका स्वाद ही कुछ अलग होती है और बहुत हेल्दी भी होती है, हेल्दी भी रहता है। तो मैं यहाँ पे जो है साग में थोड़ा सा हल्का सा नमक भी डाल दिया है और डाल दूँगी मैं हल्दी और ढक्कन लगा के इसे मैं पकाऊँगी।
तो दोस्तों मेरा मन का मुराद अरमान कुछ भी कह सकते हो आप, सब आज पूरी हो गई है। चूल्हे पे खाना बनाना और मैं खुद के हाथ से चूल्हा बना के उसमें मैं खाना बना रही हूँ, इसका जो मज़ा है वो कुछ अलग ही है। तो सब कुछ बन चुका है और यहाँ पे मसूर की दाल मैं बॉयल होने के लिए रख दिया है। और जब तक दाल बॉयल होती है मैं सारा सामान जो बिखरा पड़ा है सब कुछ मैं रख दूँगी, मतलब समेट के रख दूँगी किचन में। और जो मुझे साफ़ करना है, धुलना है, वो मैं नल के पास रख के साफ़ करके फिर एक बार मैं किचन में ले जाऊँगी। और जब मैं बाहर खाना बनाने लगूँगी ना तो मैं सोच रही हूँ एक जो मसाला दान है वो मैं ले आऊँगी, उसमें सारा मसाला रख लूँगी बाहर के लिए, और किचन के लिए वो किचन में रहेगा और बाहर के लिए मैं अलग से बना लूँगी सब कुछ जब मैं रोज़ खाना बनाने लगूँगी। वैसे तो अभी भी कोई जुगाड़ नहीं है, आग जलाने की कंडा लकड़ी वगैरह कुछ नहीं है, तो सारे जुगाड़ मैं कर लूँ, उसके बाद जो है परमानेंट बाहर मैं खाना बनाऊँगी।
तो यहाँ पे जब तक जो है दाल बॉयल होती है तब तक मैं ये जो देखिए चारों तरफ बर्तन वगैरह है सब मैं सही से रख लेती हूँ। जो बर्तन धुलने को था वो मैंने नल पे रख दिया है। और ये जो देखिए मतलब पतीली है, ये मैं अच्छे से साफ़ कर लूँगी। तो अभी मैं चावल देख रही थी और ऐसे प्लेट वगैरह में अगर चावल लगी रहती वो पहले से साफ़ करके रखना होता है, नहीं तो ना बहुत ही ख़राब दिखता है। और मेरी मम्मी कहती हैं जब भी तुम मतलब पतीला आ, मतलब साफ़ करो तब सबसे पहले चावल साफ़ करके रखो तो ये अच्छा रहता है। तो मैंने पतीला जो अच्छे से पोंछ के साफ़ करके किचन में रख के आई हूँ और जो धुलने का बर्तन है वो मैंने नल के पास लेके जा रही हूँ। और हमारे घर पे जैसे चूल्हे पे खाना बनती है, मेरी मम्मी बनाती है, मेरी सास भी बनाती है। ऐसा नहीं कि गैस नहीं है, गैस भी है, लेकिन जो है ज़्यादातर चूल्हे पे खाना बनता है। तो मेरी मम्मी को भी मैंने देखा है, मेरी सास को भी देखा है, खाना बनने के तुरंत बाद ही गैस हो चाहे चूल्हा हो साफ़ कर देना चाहिए। ये कहता है कि चूल्हे को भी रेस्ट चाहिए होता है और सफाई रखना चाहिए होता है, तभी जाके घर में लक्ष्मी आती हैं। ये बात मैं भी मानती हूँ, इसलिए खाना बनाने के साथ साथ ही मैं जो है साफ़ सफाई का ध्यान रखती हूँ और ध्यान मतलब सफाई करती रहती हूँ। और एक बात दोस्तों, आप अगर मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर कर देना और मतलब ढेर सारा सपोर्ट करना दोस्तों। तो देखिए मैंने एक एक करके जो है सारा बर्तन मैं किचन में लेके जा रही हूँ और हल्दी नमक पानी मुझे चाहिए था तो मैंने यहाँ पे रख दिया है। दाल बनने के बाद मैं पूरा जो है यहाँ पे पूरा झाड़ू लगा के साफ़ कर लूँगी। और बाबू देखो मेरे साथ ही साथ घूम रहा है। और दाल बनने के बाद यहाँ पे मैंने पानी भी, पानी रख दूँगी गर्म होने के लिए, तो उसी पानी से बाबू को मैं नहला दूँगी। तो चूल्हे का एक फ़ायदा ये है कि खाना बनने का साथ साथ पानी गर्म भी हो जाता है सब और सारा काम एक के बाद एक मैं कर लेती हूँ। तो आज मुझे ऐसा फील हो रहा है कि ससुराल में जब शादी के बाद पहली रसोई में मैंने मीठा बनाया था, जैसे खीर बनाई मैंने, तो वही वाला फील आज मुझे आ रहा था कि मैं आग भी सही से नहीं जला पा रही थी, तो वो वाला फील आज मुझे आया है। तो फ्रेंड्स ये वाला व्लॉग को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। कैसा लगा आज का ब्लॉग प्लीज़ कमेंट करके बताना। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और फिर मिलेंगे नए किसी वीडियो के साथ। तब तक टाटा।